जय हिंद दोस्तों, welcome back to the channel the Rail Yatri. दोस्तों, भारतीय रेल आने वाले कुछ दिनों के लिए कुछ ट्रेनों को रद्द कर रहा है। ट्रेन रद्द क्यों की जा रही है, इसके पीछे का जो कारण है वो मैं आपको अभी थोड़ी देर में बता दूंगा। अगर इन ट्रेनों में यात्रा करने के लिए आपने चार महीने पहले से ही टिकट बुक करके रखे थे तो आपके टिकट ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएंगे। रेलवे द्वारा आपको रिफंड भी कर दिया जाएगा। किन किन तारीखों के लिए रेलवे ट्रेनों को नहीं चलाएगा उसके बारे में बताने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के बाद वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। दोस्तों, भारतीय रेल जिन जिन ट्रेनों को कैंसिल करने वाला है उन ट्रेनों के नाम और नंबर कुछ इस प्रकार हैं। ट्रेन नंबर 18107 Rourkela Jagdalpur express, इस ट्रेन को 8 से लेकर 14 दिसंबर तक नहीं चलाया जाएगा। Train number 18108 Jagdalpur Rourkela express, इस ट्रेन को 9 दिसंबर से लेकर 15 दिसंबर तक नहीं चलाया जाएगा। Train number 18311 Sambalpur Varanasi express, इस ट्रेन को 8 दिसंबर से लेकर 12 दिसंबर तक और ट्रेन नंबर 18312 वाराणसी से संबलपुर एक्सप्रेस, इस ट्रेन को 9 दिसंबर से लेकर 13 दिसंबर तक नहीं चलाया जाएगा। Train number 18105 Rourkela Puri express, इस ट्रेन को 8 दिसंबर से लेकर 14 दिसंबर तक और train number 18106 Puri Rourkela express, इस ट्रेन को 8 दिसंबर से लेकर 14 दिसंबर तक नहीं चलाया जाएगा। Train number 18309 Sambalpur Jammu Tawi express, इस ट्रेन को 9 दिसंबर से लेकर 14 दिसंबर तक नहीं चलाया जाएगा। Train number 18310 Jammu Tawi Sambalpur express, इस ट्रेन को 7 दिसंबर से लेकर 12 दिसंबर तक नहीं चलाया जाएगा। Train number double two eight zero three Howrah Sambalpur express, इस ट्रेन को 11 दिसंबर को नहीं चलाया जाएगा। Train number double two eight zero four Sambalpur Howrah express, इस ट्रेन को 10 दिसंबर को रद्द किया गया है। Train number one eight one eight nine Tata Ernakulam express, ये ट्रेन 9 दिसंबर से लेकर 12 दिसंबर तक कैंसिल है। Train number one eight one nine zero Ernakulam Tata Nagar express, इस ट्रेन को 8 दिसंबर से लेकर 12 दिसंबर तक रद्द किया गया है। और दो ट्रेन हैं जिनको डाइवर्टेड रूट से चलाया जाएगा, उनके नंबर कुछ इस प्रकार हैं। Train number one eight four five one Hatia Puri express, ये ट्रेन 8 दिसंबर से लेकर 14 दिसंबर तक डाइवर्टेड रूट से चलेगी। Train number one eight four five two Puri Hatia express, इस ट्रेन को 8 दिसंबर से लेकर 14 दिसंबर तक डाइवर्टेड रूट से चलाया जाएगा। दोस्तों, ट्रेनों के कैंसिल होने के पीछे सबसे बड़ा कारण ये है कि रेलवे के मरम्मत कार्य के चलते इन ट्रेनों को डाइवर्ट, कैंसिल या फिर किसी और रूट से चलाया जा रहा है। अगर आप इन ट्रेनों में आने वाले दिनों में यात्रा करने वाले थे तो आपका टिकट ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मिलता हूं आप लोगों से किसी और नए वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ। Thank you so much for watching the Rail Yatri channel and keep supporting.